आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है पेंडुलम घड़ियों पर तापमान का प्रभाव। मान लीजिए ये हमारी घड़ी का एक पेंडुलम है। पेंडुलम घड़ियों में ये जो पेंडुलम होता है इसकी ये छड़ धातु की बनी होती है। अब यदि पेंडुलम घड़ी का तापमान परिवर्तित होगा तो इससे पेंडुलम की ये जो लंबाई है इसमें भी परिवर्तन आएगा, क्योंकि हमने तापीय प्रसार में पढ़ा है कि यदि वस्तुओं का तापमान बढ़ा दिया जाए या घटा दिया जाए तो उनमें रेखीय प्रसार होता है। पेंडुलम घड़ी के आवर्तकाल का जो सूत्र होता है वो इस तरह से दिया जाता है, T बराबर दो पाई वर्गमूल L भाग में G। अब अगर मैं पेंडुलम का तापमान बढ़ा दूंगा तो इससे आवर्तकाल पे असर पड़ेगा, वो परिवर्तित हो जाएगा। नए आवर्तकाल को मैं टी डैश नाम दे देता हूं, तो नया आवर्तकाल होगा टू पाई वर्गमूल एल डैश भाग में जी। देखिए, आपने अगर तापमान बढ़ा दिया है तो उससे लंबाई बढ़ चुकी है। लंबाई बढ़ जाने से अब हमारे पेंडुलम को एक दोलन पूरा करने में ज़्यादा समय लगेगा, तो आवर्तकाल बढ़ चुका है, लेकिन इससे घड़ी समय कम बताएगी। अब ऐसा क्यों, आइए ये समझते हैं। देखिए, हमारी घड़ी का पेंडुलम इन दो चरम स्थितियों के इर्द गिर्द इस तरह से दोलन करता है। जब हमारा पेंडुलम इस चरम स्थिति से दूसरी चरम स्थिति की ओर जाता है और फिर वापस लौट करके अपनी स्थिति पे फिर से आ जाता है तो हम कहते हैं कि एक दोलन पूरा हो गया। तो पेंडुलम घड़ी का प्रारंभ में जो आवर्तकाल था, जिसे मैंने यहाँ पर टी डैश नाम दिया है, चलिए मान लेते हैं कि उसका मान प्रारंभ में जो था टी, वो था दो सेकंड, यानी कि हमारे पेंडुलम को आधा दोलन पूरा करने में एक सेकंड लग रहा था और फिर से आधा दोलन पूरा करने में एक सेकंड और लगा, तो पूरे एक दोलन में जो समय लगा वो था दो सेकंड का। और इस समय हमारी घड़ी बिल्कुल सही समय बता रही थी, समय बताने में कोई त्रुटि नहीं आ रही थी। लेकिन जैसे ही मैंने तापमान बढ़ाया तो उससे लंबाई बढ़ गई, लंबाई बढ़ जाने से आवर्तकाल भी बढ़ गया। तो चलिए मान लेते हैं कि नया आवर्तकाल, जिसे मैंने टी डैश नाम दिया है, वो मान लेते हैं कि तीन सेकंड का हो गया है। अब यहाँ पर मैंने जो ये आवर्तकाल बढ़ाया है ये मैंने बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ दिखा दिया, इतना परिवर्तन बिल्कुल नहीं आता, मैंने केवल आपको समझाने के लिए उदाहरण लिया है, ठीक है जी। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, इतना ज़्यादा परिवर्तन नहीं आता, मैंने केवल समझाने के लिए लिया है। थोड़ा सा आवर्तकाल बढ़ा होगा, लेकिन उसी से समय के मापन में बहुत ज़्यादा त्रुटि आ जाती है अगर वो घड़ी सारा दिन चलती रहे तो। तो चलिए एक बार हम समझ लेते हैं कि हमारा टी डैश अब हो चुका है तीन सेकंड का। चलिए फिर से ये हमारा पेंडुलम दोलन कर रहा है घड़ी में, लेकिन इसे अब एक दोलन पूरा करने में ध्यान दीजिएगा समय कितना लगेगा, तीन सेकंड का। लेकिन घड़ी तो समय नोट करती है दोलनों से, दोलनों की संख्या से। घड़ी आधा दोलन पूरा करते ही एक सेकंड पढ़ लेगी और आधा दोलन पूरा करते ही फिर से एक सेकंड और पढ़ लेगी। तो घड़ी तो हमारी अब भी बताएगी कि दो ही सेकंड बीते हैं, लेकिन लंबाई बढ़ जाने से आवर्तकाल बढ़ चुका है, हमें पता है, जो कि अब कितना हो चुका है, तीन सेकंड का। तो वास्तव में दो सेकंड नहीं बीते, वास्तव में तो समय बीत चुका है तीन सेकंड का, लेकिन घड़ी बता रही है कि केवल कितना समय बीता है, दो ही सेकंड का। तो घड़ी को बताना तो चाहिए था कि समय हो चुका है तीन सेकंड, यानी कि समय बीत चुका है तीन सेकंड का, लेकिन घड़ी अब भी कितना समय बता रही है, दो ही सेकंड। तो यहाँ पर घड़ी हमारी थोड़ा कम समय बता रही है। जैसे जैसे तापमान बढ़ेगा वैसे वैसे पेंडुलम की लंबाई बढ़ती जाएगी और वैसे वैसे ही घड़ी का आवर्तकाल भी बढ़ता जाएगा, लेकिन घड़ी जो समय बताएगी वो घटता जाएगा। इसका उल्टा भी सत्य है, अगर हम तापमान को कम कर दें तो इससे लंबाई एल डैश भी कम हो जाएगी, आवर्तकाल टी डैश भी घट जाएगा, जिससे अब हमारी घड़ी का आवर्तकाल घट जाने से घड़ी जो समय बताएगी वो थोड़ा ज़्यादा बताएगी। तो आशा करता हूँ आपको ये वाली चीज़ समझ में आ गई होगी जो मैंने अभी भी बताया आपको। लंबाई बढ़ जाने से आवर्तकाल बढ़ेगा, जिससे घड़ी जो समय बता रही है वो घट जाएगा, और अगर हमारी लंबाई घटेगी तापमान के घट जाने से तो आवर्तकाल भी घट जाएगा और जो घड़ी समय बताएगी वो ज़्यादा बताएगी। चलिए अब कुछ गणितीय तरीके से ये हम जांच करते हैं कि घड़ी के समय बताने में जो कमी वगैरह आ रही है वो कितनी आती है। तो प्रारंभ में हमारी घड़ी के जो पेंडुलम की लंबाई थी, चलिए मान लेते हैं वो एल नॉट थी, और तब घड़ी का जो आवर्तकाल टी था वो इस तरह से दिया जाएगा, टी बराबर दो पाई वर्गमूल एल नॉट भाग में जी। अब चलिए मान लेते हैं कि तापमान में हमने जो वृद्धि की वो हमने डेल्टा टी की वृद्धि कर दी, तो ऐसा करने से लंबाई बढ़ चुकी है पेंडुलम की, तो आवर्तकाल भी बढ़ चुका होगा। चलिए नए आवर्तकाल को मैं नाम दे देता हूं टी डैश। तो टी डैश बराबर होना चाहिए two pi under root L dash भाग में जी। यहाँ पे एल डैश जो है आप देख रहे हैं ये नई लंबाई है, तापमान बढ़ने से ये बढ़ चुकी है। अब एक काम करते हैं, चलिए इसे हम समीकरण नंबर एक नाम दे देते हैं और इसको नाम दे देते हैं समीकरण नंबर दो। अब चलिए मैं समीकरण नंबर दो को समीकरण नंबर एक से भाग कर देता हूं, तो देखते हैं मुझे क्या प्राप्त होगा। तो मैं यहाँ भाग कर रहा हूँ किसे, टी डैश को टी से। ऐसा करने से दो पाई से दो पाई तो कट जाएगा और वर्गमूल जी से वर्गमूल जी भी कट जाएगा, तो मुझे मिलेगा एल भाग में एल नॉट. अब हमने रेखीय प्रसार में ये पढ़ा था कि जो नई लंबाई होती है वो पहले वाली लंबाई एल नॉट से इस प्रकार संबंधित होती है, यानी कि एल बराबर होता है एल नॉट ब्रैकेट में एक प्लस अल्फा डेल्टा टी, जहां अल्फा है रेखीय प्रसार गुणांक। तो मैं मान लेता हूं कि हमारे इस पेंडुलम की छड़ का जो अल्फा है यानी रेखीय प्रसार गुणांक है वो अल्फा ही मान लेते हैं। तो अब मैं अगर एल को एल नॉट के पदों में लिखूं तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं, वर्गमूल L naught one plus alpha delta T और भाग में हमारा एल नॉट. तो यहाँ से आप देख सकते हैं एल नॉट से एल नॉट कैंसिल हो गया। अब ये जो वर्गमूल का चिन्ह है इसे मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ, एक प्लस अल्फा डेल्टा टी की घात एक बटा दो। भाई वर्गमूल का यही तो मतलब होता है, आधी घात कर देना। अब चलिए, हमने बायनोमियल प्रमेय में ये पढ़ा है कि यदि इस प्रकार से हमारे पास कोई एक्सप्रेशन हो एक प्लस एक्स की घात एन, तो इसे हम एक प्लस एन एक्स से लिख सकते हैं, लेकिन ऐसा तब करना होता है जब x का मान एक से काफ़ी छोटा हो। और यहाँ ऐसा ही है, अल्फा की कोटि मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि 10 की घात माइनस पाँच या माइनस चार के आसपास की होती है, तो ये राशि बहुत छोटी है, इसलिए इसको मैं सिंपल तरीके से ऐसे एक्सपेंड कर सकता हूँ। एक प्लस, अब ये जो घात आप देख रहे हैं एक बटा दो, ये यहाँ पे अल्फा डेल्टा टी के गुणा में आ जाएगी, तो मुझे मिलेगा एक बटा दो अल्फा डेल्टा टी। अब एक काम करते हैं, ये जो एक है इसे यहाँ ले आते हैं टी डैश बटे टी के माइनस में, तो मुझे मिलेगा टी डैश भाग में टी माइनस एक बराबर एक बटा दो अल्फा डेल्टा टी। चलिए इसके बाद अब थोड़ा सा इसे थोड़ा सरल करके लिख लेते हैं। इसे मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, टी डैश माइनस टी भाग में टी बराबर एक बटा दो अल्फा डेल्टा टी। अब यहाँ ध्यान दीजिए, ये टी डैश माइनस टी क्या है? टी डैश हमारा नया आवर्तकाल है और टी है पहले वाला आवर्तकाल। तो टी डैश माइनस टी, ये जो आवर्तकालों का अंतर है, ये वास्तव में वो समय है जो घड़ी ने हमें कम बताया, यानी कि ये घड़ी द्वारा बताए गए समय में आने वाली कमी है। तो इसे मैं डेल्टा टी लिख देता हूं, डेल्टा स्मॉल टी भाग में टी बराबर एक बटा दो अल्फा डेल्टा टी। अब इस अनुपात पर ध्यान दीजिए, डेल्टा टी है घड़ी द्वारा बताए गए समय में आने वाली कमी, ध्यान दीजिएगा डेल्टा टी घड़ी ने जो कम समय बताया वो है, लेकिन ये डेल्टा टी की कमी आई कब? जब घड़ी को समय बताना चाहिए था कितना, टी, यानी कि घड़ी का आवर्तकाल अगर टी है तो उसने कितना कम समय बताया, डेल्टा टी। अब मैंने क्या किया, आवर्तकाल टी हो तो समय में कमी आती है डेल्टा टी की, आवर्तकाल अगर एकांक हो तो कमी आएगी डेल्टा टी बटे टी। तो ये जो अनुपात है डेल्टा टी बटे टी, ये एक सेकंड अगर घड़ी को समय बताना चाहिए था तो उसमें कितनी कमी आ रही है वो है। तो डेल्टा टी बटे टी जो आप देख रहे हैं ये घड़ी द्वारा प्रति सेकंड बताए गए समय में आने वाली कमी है। यहाँ पर आपको ध्यान देना है, डेल्टा टी कमी है जो समय बताया गया उसमें, लेकिन ये कमी कब आई? जब घड़ी को कितना समय बताना था, टी, यानी कि घड़ी को अगर दो सेकंड पढ़ने थे तो तब कितनी त्रुटि आई समय बताने में, डेल्टा टी की। तो डेल्टा टी बटे टी बना प्रति सेकंड घड़ी द्वारा बताए गए समय में आने वाली कमी। तो डेल्टा टी बटे टी को यदि मैं शब्दों में लिखना चाहूं तो मैं लिखूंगा प्रति सेकंड घड़ी द्वारा बताए गए समय में आई कमी, और जो किसके बराबर आ रही है, एक बटा दो अल्फा डेल्टा टी। तो ये किसके बराबर है, एक बटा दो अल्फा डेल्टा टी। तो एक सेकंड समय पढ़ते समय घड़ी ने इतनी कमी बता दी समय की, और अगर ये घड़ी पूरे दिन चलती रहे, पूरे 24 घंटे तक चलती रहे, तो वो कितना समय कम बता देगी हमें पूरे दिन के लिए। तो उसके लिए पहले हमको ये पता करना पड़ेगा कि एक दिन में सेकंड्स कितने होते हैं। अब हम सब जानते हैं एक दिन में कितने सेकंड होते हैं, ये होते हैं छियासी हज़ार चार सौ। तो मैं लिखूंगा एक दिन में सेकंड की संख्या, सेकंडों की संख्या। आप ये आसानी से पता कर सकते हैं। एक दिन में 24 घंटे होते हैं, प्रत्येक घंटे में 60 मिनट और प्रत्येक मिनट में 60 सेकंड। तो इनकी गुणा करके मुझे मिलेगा छियासी हज़ार चार सौ सेकंड्स। तो जी प्रति सेकंड समय बताने में ये कमी आई थी, तो पूरे दिन में समय बताने में घड़ी ने कितनी, हमें कितना कम समय बताया, उसके लिए मैं लिखूंगा प्रतिदिन, प्रतिदिन घड़ी द्वारा बताए गए समय में आई कमी। तो जी ये बराबर होनी चाहिए एक बटा दो अल्फा डेल्टा टी गुणा में छियासी हज़ार चार सौ। तो अगर ये घड़ी एक दिन तक चलती रहे तो पूरे दिन में ये इतने सेकंड का, इतने सेकंड का कम समय बताएगी। चलिए इस टॉपिक पर हम एक प्रश्न करते हैं, तब आपको ये और समझ में आ जाएगा। यहाँ कहा गया है कि एक पेंडुलम घड़ी 20 डिग्री सेल्सियस पर एक ऐसे स्थान पर सही समय देती है जहां जी का मान है 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। पेंडुलम में एक हल्की स्टील की छड़ है जो एक भारी गेंद से जुड़ी है। इसे एक अलग स्थान पर ले जाया जाता है जहां जी का मान आप देख रहे हैं थोड़ा कम हो गया है। हो सकता है इसे किसी ऊंचाई पर ले गए हों। तो जी का मान पृथ्वी की सतह पर तो 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, लेकिन अगर आप किसी वस्तु को पृथ्वी की सतह से कुछ ऊंचाई पर ले जाएं या कुछ गहराई में ले जाएं तो जी का मान दोनों ही स्थितियों में घटता है। आगे कहा गया है यह किस तापमान पर सही समय देगी। हमारी जो घड़ी है अब वो किस तापमान पर सही समय बताएगी। तो हमने अभी अभी देखा था कि पेंडुलम का जो आवर्तकाल था वो केवल लंबाई पे डिपेंड नहीं कर रहा, उसमें जी भी आता है, यानी गुरुत्वीय त्वरण भी। तो अगर आप गुरुत्वीय त्वरण को बदलेंगे तब भी आवर्तकाल पे असर पड़ेगा। तो इन्होंने जी तो बदल दिया, पेंडुलम को किसी और जगह ले गए, तो अब हमें एल नॉट भी बदलना पड़ेगा और ये इस तरह से बदलना पड़ेगा ताकि घड़ी बिल्कुल सही समय बताए। तो ऐसा तभी हो सकता है जब उसका आवर्तकाल ना बदले। चलिए, यहाँ घड़ी के अंदर जो उसकी छड़ है वो जिस पदार्थ की बनी है यानी कि स्टील की, उसका रेखीय प्रसार गुणांक इन्होंने यहाँ पर दे दिया है। चलिए इसको हल करते हैं। हम जानते हैं कि घड़ी के आवर्तकाल टी का सूत्र क्या होता है। टी बराबर होता है दो पाई वर्गमूल एल भाग में जी। अब हमारी पेंडुलम घड़ी का आवर्तकाल होना कितना चाहिए? दो सेकंड, तभी वो बिल्कुल सही समय बताएगी हमें। इसको मैं नाम दे देता हूं समीकरण नंबर एक। चलिए अब किसी दूसरे स्थान की बात करते हैं। दूसरे स्थान पर जहां पर ये घड़ी को लेकर गए हैं गए हैं दूसरे स्थान पर, यहाँ पे आवर्तकाल हमें बदला हुआ नहीं चाहिए, हमें वही आवर्तकाल टी चाहिए। तो आवर्तकाल का सूत्र तो होता है टी बराबर दो पाई वर्गमूल एल, लेकिन अब एल बदल चुका है, इसे मैं लिखूंगा एल डैश, और जी भी बदल चुका है, इसको लिखूंगा मैं जी डैश। लेकिन घड़ी अगर सही समय बताती रहे तो उसके लिए यह ज़रूरी है कि इसका मान अभी भी कितना आना चाहिए, दो सेकंड ही आना चाहिए। ये है हमारी समीकरण नंबर दो। तो यहाँ पे जी डैश तो बदल गया है, तो एल डैश भी बदलना होगा, और वो कब बदलेगा? जब तापमान टी बदलेगा, या बढ़ेगा या घटेगा। लेकिन इन दोनों के परिवर्तन से होना ऐसा चाहिए कि घड़ी का आवर्तकाल अब भी दो सेकंड ही रहना चाहिए, क्योंकि इसने कहा है कि घड़ी सही समय बताए। तो हम एक काम करते हैं, समीकरण नंबर एक और दो से इन दोनों राशियों को बराबर रख देते हैं। तो मुझे मिलेगा दो पाई वर्गमूल एल भाग में जी बराबर दो पाई वर्गमूल एल डैश भाग में जी डैश। यहाँ से दो पाई से दो पाई तो कट जाएगा। अब हम एक काम करेंगे, एल डैश का मान एल के पदों में रख देंगे। हम मान लेते हैं कि हमने तापमान में कुछ परिवर्तन कर दिया, मान लेते हैं डेल्टा टी का परिवर्तन कर दिया। तो अब मैं इसको लिखूंगा, देखिए एल की जगह एल, जी की जगह जी। अब एल डैश को मैं लिखूंगा L into one plus alpha delta T और भाग में जी डैश की जगह जी डैश, इसका तो मान दिया गया है। यहाँ पे डेल्टा टी को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, डेल्टा टी क्या होता है? तापमान में परिवर्तन। मान लेते हैं बाद में तापमान हो गया था टी माइनस प्रारंभिक तापमान। इसने खुद ही कहा है प्रश्न में, प्रारंभ में घड़ी एक ऐसे स्थान पर थी जहां पे तापमान था 20 डिग्री सेल्सियस, तो डेल्टा टी हमारा बनेगा टी माइनस बी। तो यहाँ पर मैं डेल्टा टी का मान रख देता हूँ, वर्गमूल एल आगे one plus alpha, delta T का मान रख देते हैं टी माइनस बीस, चलिए, और भाग में जी डैश। वैसे यहाँ से एल से ये एल भी कट सकता है। तो अब तक मुझे जो मिला मैं उसको ऐसे लिखूंगा, वर्गमूल एक बटा जी बराबर वर्गमूल एक plus alpha into T minus बीस भाग में जी डैश। चलिए दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं, तो ऐसा करने से ये वर्गमूल का चिन्ह कट जाएगा। ये जो जी डैश है ये यहाँ पर इधर आ जाएगा ऊपर, जी के गुणा में ऊपर। तो मैं इसको लिखूंगा इस तरह से, जी डैश भाग में जी बराबर है एक प्लस अल्फा ब्रैकेट में टी माइनस बीस। इस वन को भी इधर ले आइए तो मुझे मिलेगा जी डैश भाग में जी माइनस एक बराबर अल्फा इंटू टी माइनस ट्वेंटी। अब इनके मान रख देते हैं हम। जी डैश का मान इन्होंने प्रश्न में ही बता रखा है, जी डैश का मान है हमारा नौ पॉइंट सात आठ आठ और भाग में जी का मान नौ पॉइंट आठ शून्य शून्य माइनस वन बराबर अल्फा। अल्फा का मान दिया गया है बारह गुणा दस की घात माइनस छः गुणा में टी माइनस बीस। अब एक काम करते हैं, हम यहाँ से लघुत्तम ले लेते हैं नौ पॉइंट आठ शून्य शून्य, तो मुझे मिलेगा नौ पॉइंट सात आठ आठ माइनस नौ पॉइंट आठ शून्य शून्य भाग में नौ पॉइंट आठ शून्य शून्य बराबर बारह गुणा दस की घात माइनस छः गुणा में टी माइनस बीस। अब चलिए देखते हैं, इसको घटा देते हैं। इसको घटाने के बाद मुझे यहाँ पर मिलेगा माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक दो भाग में नौ पॉइंट आठ बराबर बारह गुणा दस की घात माइनस छः गुणा में टी माइनस बीस। अब इन राशियों को भी आप इधर भाग में ले आइए। अगर आप कैलकुलेशन करें आगे तो आपको मिलेगा माइनस एक हज़ार भाग में नौ पॉइंट आठ बराबर टी माइनस बीस। इसे अगर आप आगे सॉल्व करें तो अंत में आपको उत्तर मिलेगा टी बराबर माइनस एट्टी टू डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये वो तापमान है जिस पर अब हमारी घड़ी सही समय बताएगी। तो ये थी आज की हमारी वीडियो पेंडुलम घड़ियों पर तापमान का प्रभाव। कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड जो नोट्स हैं वो हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है, मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाल दूंगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।